आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस प्रश्न में दिया है किसी वैद्युत क्षेत्र में कोई इलेक्ट्रॉन रखा है, यदि इसके स्थान पर एक प्रोटॉन रख दिया जाए तो इसके द्वारा अनुभव किए गए बलों में क्या संबंध होगा? हमें क्या बताना है? अनुभव किए गए बलों में संबंध। तो जैसा कि हम अपना एक यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं, हम मान लेते हैं हमारे पास ये वैद्युत क्षेत्र की दिशा है, जैसा कि क्वेश्चन में कहा जा रहा है। अब इस वैद्युत क्षेत्र की दिशा हमने क्षैतिज दिशा में बना ली। इस वैद्युत क्षेत्र में हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन रखा गया है। ये हमारे पास क्या है? एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक। अब हमें पता है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो तो हमारा क्या होता है? ऋणावेशित कण है। तो ये चीज़ हमें पता है कि जब कोई भी आवेशित कण हमारा किसी वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर एक बल लगता है। जो बल होता है वैद्युत बल, उसका मान होता है Q इंटू ई के बराबर, ठीक। ये हमारा बल लगता है जब कोई भी हमारा आवेशित कण जिस पे आवेश Q है किसी वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो। अब यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन पे आवेश कितना होता है? स्मॉल ई। अच्छा, ये हमारा ऋणावेशित होगा तो इस पे जो बल लगेगा वो हमारा बल इस वैद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में लगेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हमारा ऋणावेशित है तो इस पे बल हमारा इस दिशा में लगेगा और उसका बल का परिमाण जो हो जाएगा E इंटू कैपिटल ई के बराबर हो जाएगा, ठीक। ये हमारा बल का मान हो जाएगा इलेक्ट्रॉन के केस में। लेकिन अब क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन की जगह पे आप प्रोटॉन रख दीजिए तो बल में, बल दोनों बल में तुलना बताइए कि जब आप प्रोटॉन रखेंगे तो बल में क्या परिवर्तन होगा। अभी हम मान लेते हैं वैद्युत क्षेत्र हमारा इसी दिशा में है ई, लेकिन इस बार हमारे पास क्या है, ये हम दूसरी स्थिति बना रहे हैं, इलेक्ट्रॉन की जगह पे हमने प्रोटॉन रख दिया। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन की जगह पे आप प्रोटॉन रख दीजिए, तो यहाँ पे आप क्या आ गया? प्रोटॉन। प्रोटॉन क्या होता है? धनावेशित कण होता है। अच्छा, प्रोटॉन पे कितना आवेश होता है? इलेक्ट्रॉन के बराबर। इस प्रोटॉन पे अगर आवेश देखें तो कितना होता है? इलेक्ट्रॉन के बराबर। अब कोई अगर धनावेशित कण वैद्युत क्षेत्र में रखा है तो उस पर जो बल लगेगा वो हमारा किधर लगेगा? वैद्युत क्षेत्र की दिशा में। तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा में बल लगेगा और उसका मान कितना हो जाएगा हमारे पास? स्मॉल ई इंटू कैपिटल ई के बराबर। ये हमारा बल का तो परिमाण हो गया। अब दोनों बलों की आप तुलना करिए, ठीक। इसको आप बोल सकते हैं बल किसका? प्रोटॉन के केस में, इसको बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन के केस में। तो यहाँ से आप क्या देख पा रहे हैं कि जितना बल हमारा प्रोटॉन पे लग रहा था उतना ही बल हमारा इलेक्ट्रॉन पे लग रहा है, ठीक। परिमाण की अगर हम बात करें तो यहाँ से बलों का परिमाण तो हमारा क्या है? समान है, लेकिन दिशा क्या हो गई हमारी? विपरीत दिशा में हो गई। जो हमारा इलेक्ट्रॉन पे बल लग रहा था वैद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में लग रहा था, लेकिन जो हमारा प्रोटॉन पे बल लगा वो हमारा वैद्युत क्षेत्र की दिशा में लगा। मतलब अगर बल देखें, बल का तो परिमाण बराबर है, लेकिन दोनों बल एक दूसरे के विपरीत दिशा में लग रहे हैं, ठीक। ये हमारा आंसर हो जाएगा। परिमाण समान होगा लेकिन जो बल की दिशा हो जाएगी दोनों बल एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे, ठीक। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।